हेलो नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों यहाँ पे आरपीएफ के लिए एक नई वैकेंसी आई हुई है, जिसमें आप लोग देख लीजिए 4660 पोस्ट टोटल खाली है। और यहाँ पे इसे दोस्तों बड़ी वैकेंसी तो नहीं कही जा सकती, क्योंकि 4660 ही दोस्तों टोटल पोस्ट खाली है। लेकिन दोस्तों इसमें कुछ कंडीशन है, इसमें कितनी की सैलरी मिलेगी, किस प्रकार आप आवेदन करेंगे, कितना रुपया आवेदन शुल्क लगेगा, साथ ही साथ आपको दोस्तों शारीरिक दक्षता क्या चाहिए, मैं आपको इसमें डिटेल से बताने वाला हूं, समझाने वाला हूं। तो प्लीज़ आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बता देने वाला हूं दोस्तों कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं RRB railway protection protection force RPF यहाँ पे नई वैकेंसी आई हुई है, जो कि सब इंस्पेक्टर और दोस्तों कांस्टेबल के लिए अप्लाई किया जा रहा है, वो भी ऑनलाइन। 4660 टोटल पोस्ट है। और यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ, हाल ही में आज ही इसे नोटिस को जारी किया गया है एक बज के तीस मिनट पे। उसके बाद मैं आपको बता दूं दोस्तों कि यहाँ पे आप लोगों को एक बात मैं दिखा देने वाला हूँ कि यहाँ पे आप लोग देखते हैं रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स फोर्स यानी आरपीएफ, और यहाँ पे दोस्तों कांस्टेबल के लिए अप्लाई किया जा रहा है, साथ ही साथ एसआई के लिए अप्लाई किया जा रहा है। यहाँ पे एसआई आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों इसे मैं आपको बता दूं कि जनरल के लिए पाँच सौ रुपये लगेंगे आवेदन शुल्क, वहीं पे एस सी एस टी और पी एच के लिए अढ़ाई सौ रुपया शुल्क लगेगा। साथ ही साथ ऑल कैंडिडेट फीमेल्स के लिए यहाँ पे अढ़ाई सौ शुल्क लगेगा। अगर फॉर्म भरने में किसी प्रकार की गड़बड़ी होती है, उसे सुधार करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको अढ़ाई सौ रुपया एक्स्ट्रा अलग से देना पड़ेगा। आप लोग इस बात के ध्यान में रखेंगे तब जाकर फॉर्म को फिलअप कीजिएगा। तो इस वीडियो को जरा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा। चलिए उसके बाद एक बात और मैं बता देने वाला हूं, यहाँ पे एक बात और जान लेनी चाहिए आप लोगों को कि जो भी आप पेमेंट करेंगे आपका पेमेंट होगा, ये टोटल का टोटल पैसा आपके अकाउंट में चले जाएंगे। फिर वापस जब आपका प्रक्रिया पूरा होगी तो उसके बाद जो भी पैसा आप लोग फॉर्म में शुल्क में दे रहे हैं आपके पैसा वापस चला आएगा। अब आप लोग सोच रहे हैं कि फॉर्म अप्लाई कब से होगा, तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं ये फॉर्म जो अप्लाई जो होगा यहाँ पे पंद्रह चार से किया जाएगा, यहाँ पे पंद्रह तारीख चौथा महीने से किया जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों लास्ट डेट कब है अप्लाई का, तो यहाँ पे चौदह पाँच तक लास्ट डेट अप्लाई की है। यानी दोस्तों आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि टोटल एक महीने का टाइम मिलेगा। और इसके बाद मैं आपको जरा सा एक बात और बता देने वाला हूं दोस्तों कि उम्र की क्राइटेरिया की उम्र की क्राइटेरिया क्या होनी चाहिए। तो यहाँ पे एक बात समझ लीजिए, यहाँ पे उम्र की क्राइटेरिया सी आर और दोस्तों RPF Constable के लिए एज लिमिट 18 से लेकर के 28 वर्ष तक की है। वहीं पे आरपीएफ सब इंस्पेक्टर यानी एसआई के लिए दोस्तों लिमिट 21 से लेकर के 28 वर्ष के बीच होनी चाहिए। यहाँ पे देख लीजिए।
टोटल पोस्ट जो है 4660 पोस्ट है टोटल, यानी वैकेंसी टोटल डिटेल्स 4660 है। वहीं पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आप लोग देख लीजिए कि आरपीएफ सब इंस्पेक्टर के लिए चार सौ बावन पद है। वहीं पे दोस्तों RPF Constable के लिए 4208 पद है। आरपीएफ, आरपीएफ सब इंस्पेक्टर की बात की जाए क्वालिफिकेशन की तो यहाँ पे बैचलर डिग्री चाहिए, चाहे आप किसी यूनिवर्सिटी से पास हो। लेकिन दोस्तों वहीं पे बात की जाए दोस्तों RPF Constable की तो यहाँ पे टेंथ पास होनी चाहिए, इंडिया में कहीं से भी पास हो आप इतना समझ लीजिए। उसके बाद मैं आपको बता देने वाला हूं दोस्तों कि आप लोगों को यहाँ पे एक बात और देखनी चाहिए कि हाँ आखिर हाइट क्या रहेगी, कैसा इसमें क्या क्या होगा। तो एक बात समझ लीजिए, यहाँ पे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ दोस्तों, मेल के लिए यहाँ पे डिटेल्स जनाया गया है और फीमेल्स के लिए यहाँ पे जनाया गया है। लेकिन दोस्तों हाइट की बात की जाए तो वहीं पे मेल की हाइट एक, एक सौ पैंसठ सी एम है, तो एस सी एस टी के लिए एक सौ साठ सी एम। साथ ही साथ जनरल और ओबीसी के लिए यहाँ फीमेल के लिए आप लोग देख सकते हैं एक सौ संतावन, तो फीमेल के लिए S C S T female के लिए यहाँ पे एक सौ बावन सी एम दिया गया है। वहीं पे दोस्तों रनिंग की बात की जाए तो यहाँ पे 1600 मीटर टोटल रनिंग किया जाएगा कांस्टेबल के लिए, और वो भी 5 मिनट 45 सेकंड के अंदर करना होगा, इससे ज़्यादा टाइम लिए लेंगे तो आपको छांट दिया जाएगा। और वो भी एस सी एस टी के लिए 5 मिनट 45 सेकंड, यानी टोटल इसमें किसी प्रकार की छूट नहीं दी जाएगी एस सी एस टी वालों को भी। वहीं पे दोस्तों बात की जाए फीमेल्स के लिए तो यहाँ पे इनके लिए तो एज रनिंग है ही नहीं। उसके बाद मैं आपको बता दूं दोस्तों कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि 1600 मीटर रनिंग है सब इंस्पेक्टर के लिए 6 मिनट 30 सेकेंड यहाँ पे छूट दिया गया है। वहीं एस सी एस टी के लिए भी छूट दिया गया है। बात की जाए दोस्तों 800 मीटर रनिंग सब इंस्पेक्टर की तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं फीमेल के लिए यहाँ पे 4 मिनट में 4 मिनट में दिया गया है। लेकिन इसके बाद एक बात और आपको जान लेनी चाहिए, तो यहाँ पे एक बात समझ लीजिए, यहाँ पे लॉन्ग जंप यहाँ पे सब इंस्पेक्टर के लिए आप लोग देख सकते हैं लॉन्ग जंप यहाँ पे 12 फीट है दोस्तों। और दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि एस सी एस टी के लिए 12 फीट भी है। साथ ही साथ फीमेल के लिए 9 फीट, इसी जंप को 9 फीट रखा गया है फीमेल के लिए, चाहे वो एस सी एस टी या जो कुछ भी हो। लेकिन लॉन्ग जंप यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कांस्टेबल के लिए, ये तो था एस आई के लिए, लेकिन यह तो कांस्टेबल के लिए 14 फीट रखा गया है। यहाँ पे 14 फीट रखा गया है, 2 फीट बढ़ा दिया गया है कांस्टेबल के लिए। वहीं पे फीमेल के लिए मात्र 9 फीट ही लॉन्ग जंप मारना है। हाई जंप की बात की जाए तो हाई जंप यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे 3 फीट 9 इंच करना है और एस सी एस टी वालों को भी 3 फीट 9 इंच। लेकिन दोस्तों लेडीज के लिए मात्र 3 फीट ही रखा गया है। हाई जंप कांस्टेबल के लिए रखा गया है कितना, 4 फीट। यानी आप लोग देख सकते हैं इसमें भी कांस्टेबल के लिए जो भी दक्षता रखी गई है दोस्तों दौड़ धूप की, इसमें थोड़ा सा बढ़ाई गई है, आप लोग देख सकते हैं। वहीं पे एसआई के लिए कुछ छूट दिया गया है। इसके बाद मैं एक बात और आपको बता करके क्लियर करना चाहता हूं।
दोस्तों ये जो वैकेंसी है बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, आप लोग इस फॉर्म को पंद्रह चार से अप्लाई कर सकते हैं और लास्ट पंद्रह पाँच तक अप्लाई कर पाएंगे। इस वीडियो पे मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिससे आप लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने का डेट यहाँ पे अभी एक्टिव नहीं किया गया है, मैं आपको दिखा देने वाला हूं। दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अप्लाई ऑनलाइन लिखा हुआ है और एक्टिवेट डेट कब होगा दोस्तों, तो पंद्रह चार को यह एक्टिवेट हो जाएगा। इसके बाद आप लोग आवेदन कर सकते हैं। अब बाकी रह गई दोस्तों कि आप इसमें कैसे दोस्तों कितना आपको सैलरी मिलेगी, तो इसके बारे में भी मैं आपको शेयर कर देने वाला हूं बात को और बता देने वाला हूं। तो सैलरी आपको मिलने वाली है कितना की, तो दोस्तों एक बात जान लीजिए, आपकी सैलरी भी बहुत अच्छी खासी मिलने वाली है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आपकी टोटल सैलरी जो मिलने वाली है दोस्तों, तो आरपीएफ सब इंस्पेक्टर के लिए सैलरी टोटल है पैंतीस हजार चार सौ, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों वहीं पे बात की जाए दोस्तों कांस्टेबल के लिए यहाँ पे सैलरी जो है इक्कीस हजार सात सौ है, बा-, बाद में आपकी सैलरी बढ़ती रहेगी। और वैकेंसी टोटल है दोस्तों सब इंस्पेक्टर के लिए चार सौ बावन और दोस्तों कांस्टेबल के लिए चार सौ, चार हजार दो सौ आठ है। टोटल वैकेंसी चार हजार छः सौ साठ वैकेंसी आया हुआ है, इसे घटाया बढ़ा भी जा सकता है। तो दोस्तों ये रहा notification. अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मैं आपको बता दूं कि ये जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, जब इसे अप्लाई करना होगा दोस्तों तो प्लीज़ मेरे वीडियो को देख करके अप्लाई कीजिएगा, नहीं तो किसी प्रकार की गड़बड़ी हो जाएगी तो आपको एक्स्ट्रा अठारह, अढ़ाई सौ रुपये चार्ज देने पड़ सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।